बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। E-RESOURCES IN URDU, Urdu के ऑनलाइन वसाइल के अगले एपिसोड में आप तमाम का इस्तकबाल है। हमने बहुत सारी किताबों के बारे में, बहुत सारे रसाइल के बारे में इससे पहले बताया है। उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज मैं एक और रिसाले की जानिब बढ़ता हूँ। गो कि पहले पेश किए गए तमाम मकालों से ज़रा सा मुनफरिद है। वही इन मानों में कि इससे पहले के जो रसाइल थे वो अदबी थे, तहकीकी थे, मुख्तलिफ़ नौवियत के थे और बड़े लोगों के लिए थे। आज हम जिस रिसाले पर गुफ्तगू करेंगे वो बच्चों के बारे में। इससे पहले मैंने मुख्तसर तौर पर कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ ज़बान उर्दू नई दिल्ली का बेहतरीन रिसाला बच्चों की दुनिया के बारे में मैंने बताया था। वो कि अलग से मैंने वो वीडियो नहीं बनाया था। मैंने कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ ज़बान उर्दू के तहत शाये होने वाले तमाम रसाइल को एक ही वीडियो में मैंने पेश किया था। गो कि उनमें बच्चों की दुनिया बड़ा अच्छा रिसाला है, क्योंकि हम जानते हैं कि आज ये टेक्नोलॉजी का दौर है। टेक्नोलॉजी के रहते हुए बच्चों को किताबों से जोड़ना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि बच्चों के हाथ में हर वक्त मोबाइल फ़ोन, टैब, लैपटॉप या आजकल के मुख्तलिफ गैजेट्स होते हैं। उन्हें उनमें खेलने में दिलचस्पी होती है। इससे पहले मैंने तामीर न्यूज़ का जिक्र किया था, बड़ा अच्छा रिसाला है मुकर्रम नियाज़ साहब का। मैंने उस वक्त ये तारुफ कराया था कि मुकर्रम नियाज़ साहब एक अहम शख्सियत हैं जिन्होंने बच्चों के कार्टून को पेश किया उन्होंने वेबसाइट पर अपने। तो अब ये दौर है कि बच्चों को अदब के करीब रखा जाए, बच्चों की दिलचस्पी का जो सामान है वो मुहैया कराया जाए, वो चाहे इंटरनेट के हवाले से हो, यूट्यूब के हवाले से हो या मोबाइल में किसी ऐप के हवाले से हो।
अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा पबजी की दुनिया में ना जाए, मुख्तलिफ़ गेम्स में अपना वक्त बर्बाद ना करे, तो हमें ज़रूरत ऐसे रिसालों की होगी जिनमें तरबियत के पहलू नुमाया हों, ऐसी चीज़ें हों कि कहानी कहानी में, खेल खेल में उनकी दिलचस्पी का सामान पेश किया जाए, तभी वो इन रसाइल की तरफ जुड़ेंगे, इन मैगज़ीन्स की तरफ जुड़ेंगे, नहीं तो वो फिर पलट कर उसी दुनिया में पहुंच जाएंगे जिस दुनिया से हम उन्हें निकालना चाहते हैं। बच्चों के अदब पर बहुत कुछ कहा जा चुका है, बहुत सारे रिसाले शाये हो चुके, बहुत सारे बंद हो गए। मुझे इस बात पर फ़ख्र है कि मेरी जो दिलचस्पी उर्दू की जानिब हुई थी वो बच्चों का एक रिसाला था जिसे हम टॉफ़ी के नाम से जानते थे। तो हमें जो पचास पैसे मिलते थे, एक रुपए मिलते थे, उस पैसे से हम उसी मैगजीन को खरीद करके पढ़ा करते थे। धीरे धीरे शौक बढ़ता गया और हम उर्दू की दुनिया की जानिब बढ़ते चले गए। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप उर्दू की जानिब ही आएँ, लेकिन चूंकि ये ज़बान अपनी है, इस ज़बान पर भी हमें वाकफियत होनी चाहिए, इस ज़बान से भी हमें लगाव होना चाहिए, अपनाइयत होनी चाहिए, तो हमें कम से कम इस ज़बान को सीखना चाहिए। और जहाँ पर मुख्तलिफ़ ज़बानों में मुख्तलिफ़ चीज़ें पेश की जा रही हैं, तो उर्दू ज़बान भी किसी ज़बान से पीछे न रह जाए, इसकी ज़रूरत है। बच्चों के अदब पर तहकीकें हो रही हैं, बच्चों के अदब पर मकाले लिखे जा रहे हैं। हमारे ही साथी डॉक्टर असरारुल हक सबीली साहब ने बच्चों के अदब पर बड़ा काम किया है, खुद कहानियाँ भी लिखते हैं। उनका जो पीएचडी का मकाला है वो बच्चों के अदब पर है। और इसके अलावा उन्होंने दो सेमिनार, नेशनल लेवल के सेमिनार कराए हैं। बड़ी हरकियाती शख्सियत है, बच्चों के रसाइल पर उनके मज़ामीन हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हमें बच्चों को जहन में रखना होगा। बच्चा जैसे जैसे आगे बढ़ता जाए, हमें उसके मेयार को मद्देनज़र रखते हुए सामान फराहम करना होगा। चूँकि मैं बहक रहा था थोड़ा सा, बच्चों के अदब की बात थी, बच्चों के रिसाले की बात थी, तो मैं फिर वापस आता हूँ अपने उसी मौजू पर कि आज मैं एक नए रिसाले की तरफ ले चलता हूँ जो बच्चों का है। आइए देखते हैं कि वो रिसाला कौन सा है। ख़वातीन हज़रात, तो आप देख रहे हैं हमारे स्क्रीन पर एक रिसाला है जिसका नाम है साहिल।
हम गूगल पर जाने के बाद Sahil dot O R G oblique magazine करें या वेबसाइट पर जाकर मैगजीन का आइकन हम तलाश कर लें। इसके लिए हमें क्या करना होगा कि पब्लिकेशन में जब हम जाएंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिक मुझे मैगजीन मिल जाएगी। मैगजीन पर क्लिक करने के बाद ये जो सफ़ा खुला हुआ है ये आपकी नज़र के सामने आ जाएगा। अब देख रहे होंगे कि इसके पैरेलल दो ज़बानों में एक साथ ये रिसाला शाये होता है, उर्दू में और अंग्रेज़ी में। जिस तरह से आप देख रहे होंगे, अप्रैल जून 2021 इंग्लिश, अप्रैल जून 2021 उर्दू, और यहाँ पर दिया हुआ है अपने बच्चों से बात करें। अब हमने ये इसको एक अलग से जो है मैंने इसका एक टैब बनाया। देखिए ये रिसाला डाउनलोड होना शुरू हो गया। क्लिक करके मैंने नया टैब लिया था सिर्फ देखने के लिए कि ये रिसाला डाउनलोड होता है या नहीं होता और इस रिसाले के अंदर मवाद क्या है, इस हवाले से मैंने इसे खोलने की कोशिश की। अब हम यहाँ पर देख रहे हैं तो ये अंग्रेज़ी का जो हिस्सा था वो यहाँ पर खुल गया है। कभी कभी होता क्या है कि जो टाइटल पेज जो है उस पर जो है लगाया जाता है वो अलग हो जाता है। तो एक बार हम इस रिसाले को भी देख लेते हैं जो अंग्रेज़ी का है। कवर किसी और का लग जाता ऑनलाइन करने में, नहीं ये दोनों सेम ही लग गए हैं क्योंकि लगाने वाले जो होते हैं वो उर्दू से नाबलद हैं, तो इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं। बहरहाल अंग्रेज़ी के हवाले से भी हम देख सकते हैं। अंग्रेज़ी का जो मैगज़ीन है, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, बहुत सारे रिसाले यहाँ मौजूद हैं, इसे देख लेते हैं। ये रिसाला डाउनलोड हो रहा है, अक्टूबर दिसंबर 2020 का है। डाउनलोड हो जाने दीजिए ताकि देखें कि यहाँ पर भी तो वही मर्द मुब्तला नहीं है उसी मर्द में। जी हाँ, यहाँ पर भी वही चीज़ें देखने को मिल रही हैं। और ये उर्दू बताया तो जा रहा है लेकिन उर्दू रह नहीं रहा है। है ऐसा नहीं है कि नहीं है, मैंने चूँकि इसको पहले भी देखा है कुछ रिसाले को, तो होता है कभी कभी इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो बहरहाल यहाँ पर कई रिसाले हैं, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे ये रिसाले जो है खुलते जाएंगे। बहुत सारे रिसाले यहाँ पर अपलोड हैं, तो आप परेशान ना हों, आप बारी बारी तलाश करें, क्योंकि अंग्रेज़ी और उर्दू में जो होने का एक बड़ा फ़ायदा है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्हें उर्दू नहीं आती, तो ऐसे बच्चों के लिए ये रिसाला बड़ा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है कि उसे हम अंग्रेज़ी के हवाले से उन अखलाकी कहानियों को तक पहुंचाएं, तरबियत दें, उनकी परवरिश करें। और परवरिश करने के लिए किसी भी ज़बान में किया जा सकता है, नसीहत देने के लिए किसी भी ज़बान में नसीहत दी जा सकती है। तो ऐसे लोगों के लिए भी जो उर्दू से नाबलद हैं, उन्हें अंग्रेज़ी के हवाले से पेश किया जाए। जिन्हें उर्दू आती है उनके सामने उर्दू का यह रिसाला पेश किया जाए, तो इससे बड़ा फ़ायदा होगा। पहले एक रिसाला और देख लेते हैं, हम पूरे रिसालों पर नहीं जाएंगे क्योंकि हमें सिर्फ आपको इस मैगज़ीन तक पहुंचाना था। हमने मैगज़ीन तक पहुंचा दिया, हमारा काम ख़त्म हो गया। अब आप इसको पढ़ें, इसका तअय्युन कद्र करें, किस नौइयत का है, रिसाला अच्छा है या ख़राब है, ख़राब है तो कितना ख़राब है। बहरहाल ये रिसाला भी अंग्रेज़ी का ही हमारे नज़र के सामने आया। तो बहरहाल हम तलाश करें, यहाँ पर बहुत सारे मिल जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर दिया भी रहता है कि ये रिसाला जो है उर्दू का है और ये अंग्रेज़ी का है। हम जितने भी रिसाले देख रहे हैं यहाँ पर देखिए उर्दू लिखा हुआ है, एक बार इसको भी देख लेते हैं क्योंकि लिखा हुआ है, देखना चाहिए। खुलना शुरू हो गया है, डाउनलोड हो रहा है। हाँ जी हाँ, अल्लाह का फजल है कि हम कामयाब हो गए और ये उर्दू वाला रिसाला हमारे नज़र के सामने आ गया। हर बच्चा महफूज, मोहकम और बाहिफाजत। मुख्तलिफ जो इसका टाइटल पेज बना है, मुख्तलिफ उर्दू के जो रिसाला है साहिल का, उसके तमाम कवर पेज को इन्होंने यहाँ पर तरतीब दिया है और बहुत ही अच्छी तरीके से जो है इसको ज़रा तस्वीरों के हवाले से दिलचस्पी को पैदा करने की कोशिश की गई है। नसीहत आमेज़ चीज़ें यहाँ पर बयान की गई हैं। जैसे सबसे पहला हम देख रहे हैं कि बच्चा साइकिल से गिर गया है, सबके सामने मदद करना अच्छी बात है। किसी से भी कभी भी कोई चीज़ मुफ्त नहीं लेनी चाहिए क्योंकि वो आपसे भी कुछ मांग सकता है। बड़ी नसीहत आमेज़ चीज़ें हैं। इस हवाले से बड़े और छोटे बच्चों की मालूमात में फ़र्क होता है, सिर्फ हम उम्र बच्चों से दोस्ती रखें। जी हाँ, इस, ये तमाम नसीहत की चीज़ें यहाँ पर पेश की गई हैं। और ये जो इसका पहला सफ़ा है, इसमें इन्होंने इस हवाले से इन्होंने अपने इस रिसाले की वजाहत की है। मुदीर आला मेंजे बानो, मुदीरान में मुमताज़ गौहर, वक़ास हमीद, सुहेल अहमद और रिजवाना अख्तर, सरवरिक मोहम्मद रेहान साहब ने पेश किया है। और यहाँ पर अपनी आरा मशवरे और हमसे राब्ते के लिए विज़िट करें, मशवरा देने के लिए, तमाम चीज़ों के लिए। इस्लामाबाद में जो इनका हेड ऑफिस है उसका पता दिया हुआ है, तमाम चीज़ें दी हुई हैं। तो ये रिसाला दीदा ज़ेब है, अच्छा है और मुख्तलिफ़ तरह के चीज़ें यहाँ पर पेश की गई हैं और बहुत सारी काम की चीज़ें यहाँ पर पेश की गई हैं। यहाँ पर जो मीनिंग दिए जा रहे हैं, मना करना, ना कहना, तो इस तरह से बच्चों के लिए एक बेहतरीन चीज़ हो सकती है। बच्चों के मशक्क़त करने के असबाब और नताइज, ये भी बहुत ही अच्छी तरीके से मैं समझता हूँ कि चाहिए आप सबको कि इस रिसाले से अपने बच्चों को मुतारिफ़ करवाएं ताकि इसका जो मकसद है इस रिसाले का, उस मकसद तक हम पहुँच सकें। ख़वातीन हज़रात, तलबा तालिबात, रिसर्च स्कॉलर्स, प्रोफेसर हज़रात, तो आपने देखा रिसाला साहिल के बारे में जो बच्चों के लिए है और एक साथ दो ज़बानों में शाये होता है। अच्छा रिसाला है, मेयारी रिसाला है, जिसमें तरबियत का पहलू है, अखलाकी कहानियाँ हैं और जो जराइम हो रहे हैं बच्चों पर, जो तशद्दुद हो रहा है, मुख्तलिफ़ तरह के मौज़ूआत इन्होंने दिए हैं। सिर्फ तशद्दुद ही शामिल नहीं है, मुख्तलिफ़ तरह के इस तरह की चीज़ों को उन्होंने मौजू बना करके मुख्तलिफ़ रिसाले शाये किए हैं। बहरहाल एक अच्छा रिसाला है, मेयारी रिसाला है, बच्चों के लिए है, बच्चों की दिलचस्पी का बहुत सारा सामान यहाँ पर फराहम किया गया है। तो मैं चाहूँगा कि आप अपने बच्चों के लिए यह रिसाला रेफ़र करें। इस एपिसोड में बस इतना ही। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे नए एपिसोड में नए अज़्म नए इरादे के साथ, ताकि हम बता सकें कुछ नया। तब तक के लिए शुक्रिया, खुदा हाफिज़।